नमस्कार, मैं रवीश कुमार। क्या भारत सरकार यूट्यूबर को भी दबोचने की तैयारी कर रही है? मीडिया की गर्दन दबोचने और मरोड़ने के बाद आप गोदी मीडिया की मिमियाहट देख चुके हैं। अब youtube पर कुछ पत्रकार, कुछ विचारक, कुछ टिप्पणीकार, कुछ क्रिएटर तरह तरह से सरकार और आज के हालात पर टिप्पणी कर रहे हैं। उन सभी को ब्रॉडकास्टर नाम का एक पाजामा पहनाया जा रहा है। केवल पत्रकार ही नहीं, कॉमेडियन भी इसके दायरे में आ सकते हैं और वो लोग भी जो अपने कुकरी शो में दाल पकाते पकाते यह बता देते हैं कि साक्षी मलिक रोती रही मगर मीडिया हंसता रहा, किसी ने दिखाया नहीं। YouTube आज के समय में स्वतंत्र आवाज की जगह है। अगर यह भी खत्म हो गया तो आपके पास क्या बचेगा? क्यों ब्रॉडकास्ट बिल को यूट्यूबर के लिए खतरा बताया जा रहा है? प्रधानमंत्री ने 10 साल में एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है। कायदे से मोदी सरकार को बिल इस बारे में लाना चाहिए जिसमें प्रधानमंत्री के लिए अनिवार्य किया जाए कि वह हर साल 10 खुली प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, लोकसभा और राज्यसभा में कम से कम 10 बार जवाब देंगे। आप जानते हैं कि मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 साल में एक भी खुली प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है। विपक्ष तो उन पर यह भी आरोप लगाता है कि सदन में भी जवाब नहीं देते हैं। ब्रॉडकास्ट बिल के बारे में आपसे बात करना चाहता हूं। यह केवल हम जैसे यूट्यूबर पत्रकारों के लिए जरूरी नहीं है, बल्कि आप जैसे दर्शकों के लिए भी बहुत जरूरी है इसके बारे में जानना। आप वो दर्शक हैं जिनके पास स्वाभिमान बचा है। आपने गोदी मीडिया के गुलाम कंटेंट देखने से इनकार किया है। एक तरह से आज़ादी की यह लड़ाई आपने लड़ी है। अब यूट्यूबर को ब्रॉडकास्टर बनाकर उस पर तरह तरह के कानूनी प्रावधान डालकर सरकार आपके पीछे भी आती नजर आ रही है। ब्रॉडकास्ट बिल को लेकर जिस तरह की आशंकाएं जताई जा रही हैं, अगर उनमें जरा भी दम है तब आप जैसे दर्शक नागरिकों के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि जब सूचना नहीं होगी, सूचना पवित्र नहीं होगी और स्वतंत्र नहीं होगी, तो आप जिंदा कैसे रहेंगे और नागरिक कैसे बन पाएंगे? पिछले 3-4 वर्षों में YouTube पर ऐसे कई पत्रकार, कमेंटेटर लोकप्रिय हुए हैं जिन्हें बड़ी संख्या में दर्शक देखने लगे हैं। इन पत्रकारों के लिए अब मुख्यधारा के मीडिया में कोई जगह नहीं है और जिन्हें जगह मिली है वे मोदी सरकार से सवाल कर ही नहीं सकते। अब तो यह बीमारी राज्यों में भी फैल रही है। अफसोस कि विपक्ष के राज्यों में भी पसर रही है। इतने बड़े देश में आपके पास गिनाने के लिए 10-20 पत्रकार भी नहीं हैं जो इनकी तरह सरकार से सवाल कर सकें, जनता के मुद्दों को उठा सकें और उन खबरों से पर्दा हटा दें जिससे सरकार चाहती है कि पर्दा ना उठे। ये हालत है आज के भारत की। आप जैसे कमाल के स्वाभिमानी दर्शक नहीं होते तो इन पत्रकारों की दुनिया वीरान हो चुकी होती और टोटल कंट्रोल का सपना पूरा हो गया होता। YouTube की अपनी सीमाएं हैं और कमियां भी हैं, मगर मीडिया से जबरन बाहर होने पर मजबूर किए गए इन 10-20 पत्रकारों के लिए अब कोई सहारा नहीं बचा है, बल्कि आप जैसे दर्शकों के लिए भी YouTube आखिरी सहारा है। यहां आप केवल दर्शक नहीं हैं, बल्कि आप भी अपना फोन उठाकर वीडियो बनाकर अपनी बात कह सकते हैं, खबरों पर टिप्पणी कर सकते हैं। आप वो दर्शक हैं जो किसी तरह घटिया गोदी मीडिया के चैनलों से जान छुड़ाकर अपनी आदतें बदलकर YouTube पर पहुंचे हैं ताकि कुछ अलग देखें, लेकिन लगता है सरकार को अलग कहना, अलग बताना, अलग दिखाना पसंद नहीं आ रहा। YouTube पर समानांतर रूप से एक टोली तैयार हो रही थी जो अपने दम पर, अपने रिस्क पर सरकार से सवाल कर रही थी और उन विषयों पर बात कर रही थी जिस पर गोदी मीडिया बात कर ही नहीं सकता। तो इससे तंग आकर दर्शकों के एक बड़े वर्ग में स्वाभिमान जागा और उन्होंने तय किया कि हम गोदी मीडिया नहीं देखेंगे। आप उनमें से एक हैं। मैंने कई बार आपसे कहा है कि देश के लिए अगर कुछ भी करना चाहते हैं और चाहते हैं कि जरा भी मेहनत ना हो तो गोदी मीडिया चैनलों को देखना छोड़ दीजिए। किसी भी देश के लिए कुछ करने का इससे आसान उपाय मेरे ख्याल से आज की तारीख में कुछ भी नहीं है। लेकिन जब दर्शक YouTube पर पहुंच रहे हैं, इनके पहुंच की बात होने लगी है, अब यहां भी गला घोंटने का रास्ता निकाला जा रहा है। अगर YouTube पर भी पहरा बिठा दिया गया, कानून बनाकर तरह तरह की प्रक्रियाओं में उलझा दिया गया तो क्या होगा? ब्रॉडकास्ट बिल के प्रावधानों से गुजरकर यही लग रहा है कि अब यूट्यूबरों पर भी लगाम लगाने की तैयारी हो रही है। आज के दौर में पांव में बेड़ियां पहनाकर गुलाम नहीं बनाए जाते, बल्कि सूचनाओं को रोककर उन्हें बदलकर आपके दिमाग में भूसा भर दिया जाता है। बाकी गुलाम बनने का काम आप खुद ही कर लेते हैं। जब तक सूचनाएं, सवाल करने वाली सूचनाएं, सरकार के भेद खोल देने वाली सूचनाएं आप तक नहीं पहुंच रही हैं, आप गोदी जनता बन जाते हैं। जैसे ही भेद खोलने वाली रिपोर्ट आने लगती है, आपका दिमाग भी खुलने लग जाता है और आप जनता बनने लग जाते हैं। 20 दिसंबर को delhi में डिजिटल पब्लिशर्स की संस्था डिजीपब ने ब्रॉडकास्ट बिल और टेलीकॉम बिल पर चर्चा आयोजित की। डिजीपब 60 डिजिटल पब्लिशर्स का संगठन है जिसका मैं भी सदस्य हूं। आप भी अगर content creator हैं तो डिजीपब के सदस्य बन सकते हैं। संविधान और कानून पर YouTube video बनाने वाले मेघनाथ, क्विंट की रितु कपूर, पर्यावरण पर रिपोर्ट करने वाले पत्रकार हृदय जोशी, the Mook नायक की मीना कोटवाल और मकतूब मीडिया के संपादक ने इसमें हिस्सा लिया। ये सभी वो पत्रकार हैं जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वतंत्र रूप से काम करते हैं। इस चर्चा में पत्रकारों ने कई बातें कही जिससे सुनने के बाद लगा कि आप दर्शकों के बीच भी इसकी बात की जाए। हृदय जोशी ने कहा कि चिंता केवल लोकप्रिय और ज्यादा सब्सक्राइबर वाले यूट्यूबर को लेकर नहीं होनी चाहिए, बल्कि गांव देहात में काम करने वाले यूट्यूबर को लेकर भी होनी चाहिए। उन्हें यह बिल किस तरह से प्रभावित करने वाला है, इस पर बात हो। और अंत में एकदम अंतिम छोर पर बची पत्रकारिता अब बचेगी या नहीं, यह सवाल सबके सामने होना चाहिए। टेलीकॉम बिल पर अपार गुप्ता, तनवीर ओबेरॉय, वृंदा भंडारी, श्रेया सिंघल जैसे वकीलों ने अपनी बात रखी। टेलीकॉम बिल पास हो गया है लोकसभा और राज्यसभा से भी। सरकारी एजेंसियों के द्वारा आप तक केवल इस बिल की खूबियां पहुंचाई गई हैं, लेकिन इस पैनल में जो सवाल उठाए गए मीडिया में भी उस पर विस्तार से चर्चा नहीं हुई। ब्रॉडकास्ट बिल को अभी सदन में पेश नहीं किया गया है, लेकिन यह कानून अगर पास हो गया तब क्या एक आम यूट्यूबर सरकार के चंगुल में आ जाएगा? वकील अपार गुप्ता का कहना है कि ब्रॉडकास्ट बिल और टेलीकम्युनिकेशन बिल और डेटा प्रोटेक्शन बिल को आप अलग अलग ना देखें। इन तीनों बिलों का आपस में गहरा संबंध है। तीनों बिल एक दूसरे के उद्देश्य की पूर्ति करते हैं, जिसका संबंध नियंत्रण से है। सरकार सूचनाओं और सवालों और मुद्दों के प्रसारण पर पूरी तरह नियंत्रण रखना चाहती है। अपार डिजिटल तानाशाही जैसी धारणा का इस्तेमाल करते हैं।
Here it's important for us to understand that the telecom bill is in a series of proposals and actual laws which have been passed, which seek to govern and control how we transmit information. It includes the Post Office's bill, it includes the IT rules, it includes the Digital Data Protection Act, and it also includes the proposal which is presently in consultation called the Broadcasting Services Bill, right? Now, what is the common thread between all of these proposals has been one, the increase of certain chosen private firms which provide us these services, which is essentially the government picking what are called as national champions, right? Very large conglomerates. And the second is the growth of the government's own power over the lives of every ordinary Indian. These are the two common threads which run through it. And how does it justify this? I think it justifies this, and this is an authoritarian way to increase control by making recourse to what is a theological conception or what should be a government or a system run by scripture rather than constitution.
हमारे आज के मेहमान मेघनाद ने ब्रॉडकास्ट बिल के ड्राफ्ट का गहन अध्ययन किया है। उनकी बातों को सुनकर यही लगा कि कोई भी यूट्यूबर जो करंट अफेयर्स के क्षेत्र में कुछ लिखता है, बोलता है, उसे ब्रॉडकास्टर माना जाएगा। तो क्या होगा, हम इसी पर बात करेंगे।
करंट अफेयर्स का मतलब यह हुआ कि हर दिन की राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक घटनाओं पर टिप्पणी करना, जिन पर हम और आप वीडियो बनाते हैं, अपनी बात रखते हैं। यही नहीं, मेघनाथ ने कहा कि ब्रॉडकास्ट बिल में यह भी प्रावधान है कि केंद्र सरकार का अफसर आपके घर में आएगा, बिना बताए जांच करने के नाम पर आपका camera, mobile phone, computer, laptop, edit machine सब लेकर चला जाएगा। सरकार को दिक्कत तो हो रही है क्योंकि कहीं से भी कोई नौजवान किसी योजना पर वीडियो बनाता हुआ उसकी पोल खोल देता है। साक्षी मलिक मीडिया के सामने रोकर चली जाती हैं, मीडिया उन्हें दिखाता नहीं। 39 दिनों तक धरने पर पहलवान बैठे रहे, वहां पर मीडिया के कैमरे नजर तो आए मगर किसी चैनल में उनकी रिपोर्ट नजर नहीं आई। यह सवाल केवल साक्षी का नहीं, राहुल गांधी जैसे विपक्ष के तमाम नेताओं के भी हैं।
आप लोग, मुझे नहीं पता, आप लोग भी टीवी पे इतना कम दिखा रहे हैं अब की बार। यहाँ पे तो आप खूब भीड़ है, पर टीवी पे आप लोग भी कम दिखा रहे हैं। किस चीज़ का दबाव है आपके ऊपर भी, हम मुझे नहीं पता इस चीज़ का तो, लेकिन टीवी पे आप लोग भी अब की बार कम दिखा रहे हैं। लेकिन सोशल मीडिया के माध्यम से हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं और खूब लोग हमारा समर्थन कर रहे हैं।
लोकतंत्र नहीं बचेगा तो आपका माइक, आपका चैनल, आपका संवाद भी नहीं बचेगा। इसलिए इस खतरे को आप भी समझिए। जो व्यक्ति और जो निजाम अभी सत्ता में है उसे विपक्ष मुक्त संसद चाहिए, प्रतिरोध मुक्त सड़क चाहिए, खिलाड़ी मुक्त खेल चाहिए और उसे सवाल मुक्त प्रेस चाहिए, सवाल मुक्त मीडिया चाहिए।
वहां पे हमारे 150 एमपीज को बाहर फेंक दिया है, ठीक है, उसके बारे में मीडिया में कोई चर्चा नहीं हो रही है, ठीक है, उनको आपने पार्लियामेंट से बाहर उठा के फेंक दिया, उसकी कोई चर्चा नहीं हो रही है। अदानी जी पे कोई चर्चा नहीं हो रही है। राफेल पे फ्रांस ने कहा है कि भैया इन्वेस्टिगेशन नहीं अलाउ हो रहा, उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। बेरोजगारी पे कोई चर्चा नहीं हो रही है। हमारे एमपीज वहां पे दुखी हैं, बाहर बैठे हुए हैं, उन पे आप चर्चा कर रहे हो।
सर, मिमिक करना इस तरीके से।
मतलब थोड़ा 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 तो news दिखा दिया करो ना, थोड़ा सा आपकी जिम्मेदारी बनती है। अब आप टोटली मतलब एक लाइन पे चले गए तो क्या करें।
हम सभी को इस भ्रम में नहीं रहना चाहिए कि ब्रॉडकास्ट बिल उन लोगों पर लगाम लगाने के लिए लाया जा रहा है जो धर्म के नाम पर नफरत फैलाते हैं। अगर सरकार इनके खिलाफ कार्रवाई करना चाहती है तो उसके पास पहले से कानून है, लेकिन यही देखा गया है कि ऐसे यूट्यूबर या फिर ऐसे लोग जो संत का चोला पहनकर अपने जहरीले प्रवचन youtube पर डाल देते हैं, सरकार उनके खिलाफ इतनी जल्दी कार्रवाई नहीं करती है। साफ है कि ऐसे यूट्यूबर जो सरकार से सवाल करेंगे, उन खबरों पर बात करेंगे जिन्हें मीडिया की भाषा में दबा दिया जाता है, वही इस ब्रॉडकास्ट बिल के जरिए निशाने पर होंगे।
इसी साल जनवरी में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस जोसेफ ने कहा था कि नफरत फैलाने वाले किसी एंकर को एंकरिंग से क्यों नहीं हटाया जाता। कोर्ट के कारण चैनलों की अपनी निगरानी संस्था ने कुछ चैनलों और एंकरों पर जुर्माने लगाए हैं, प्रोग्राम भी हटाए हैं, फिर भी उनके काम धंधे पर कोई असर नहीं पड़ा। अभी भी वैसा ही सब कुछ चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने ही कहा है कि नफरत फैलाने के कई सारे बारीक तरीके होते हैं। youtube की दुनिया बहुत बड़ी है, लाखों लोग कंटेंट बना रहे हैं, लेकिन करंट अफेयर्स वालों पर इतनी निगरानी क्यों? क्या सामाजिक राजनीतिक स्तर पर टिप्पणी करना सरकार के लिए चिंता का इतना बड़ा कारण बन गया है? हम आज इसी पर बात करने वाले हैं। मेघनाद ने इस बिल के बारे में बहुत गौर से सोचा है। उनका अपना एक youtube चैनल है जिसका अंग्रेजी नाम है मेघ नर्ड, MEGHNERD, जिस पर वे अंग्रेजी में इसके बारे में विस्तार से बात कर चुके हैं। आज हम उनके साथ हिंदी में इस पर बात करेंगे। मेघनाद, आपका स्वागत है। हम ये जानना चाहते हैं कि अब पत्रकार, journalist के साथ साथ कई तरह के टर्म का इस्तेमाल होता है। यूट्यूबर, content creator, ब्रॉडकास्टर भी एक नया आ गया है और journalist भी इस्तेमाल होता है। तो इन सारी जो अलग अलग अवधारणाएं हैं, लेकिन काम सबका एक ही है, एक ही तरह का है। ब्रॉडकास्ट बिल कैसे सबको एक दायरे में लाता है और इसके खतरे क्या हैं? अगर सारे यूट्यूबर जो प्रोग्राम बना रहे हैं कंटेंट अफेयर्स पे, वो अगर ब्रॉडकास्टर कहे जाएंगे सरकार की नज़र में, तो फिर कानून उन पर किस तरह से हमला करेगा?
तो मैं मेरा खुद का ही एग्जांपल लेता हूँ। मैंने ग्राउंड रिपोर्टिंग किया है news लॉन्ड्री के लिए, मैंने पार्लियामेंट कवर किया है, इलेक्शंस कवर किया है। तो तब मैं सोचता था मैं एक journalist हूँ, लेकिन आज मैं खुद को journalist नहीं बोलता हूँ, मैं खुद को content creator बोलता हूँ, क्योंकि मेरे जर्नलिज्म के साथ साथ मैं कुछ ओपिनियंस भी देता हूँ और लोगों को बताता हूँ कि डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है, सरकार के से सवाल कैसे पूछने चाहिए। अंग्रेजी में करता हूँ पर मेरे चैनल पे करता हूँ। तो अभी हो क्या रहा है कि एक जो डेफिनेशन थी पत्रकार की और content creator की, वो पूरी तरह से ब्लर हो गई है। और ये एक बिल है जिसकी वजह से वो और ही कंफ्यूजिंग हो जाएगा। जैसे मैं एक उदाहरण के तौर पे ही बता दूंगा, इसमें जिस तरीके से ब्रॉडकास्टर को डिफाइन किया गया है, आप भी पढ़ सकते हैं यहाँ पे, one to many transmission of audio visual और ऑडियो प्रोग्राम्स, इसको बोलते हैं ब्रॉडकास्टिंग। मतलब आप कोई भी आवाज से या विजुअल से या दोनों तरीके से, अगर आप या मीम से भी, तो मैं वही बोल रहा हूँ कि अगर आप content creator हो, जैसे आप instagram पे एक मीम पेज चला रहे हो, उस पे आप सोशल कमेंट्री कर रहे हो, अब मीम से भी सोशल कमेंट्री होती है।
या मीम से भी,
आपने मोदी जी का एक कुछ लगा दिया, उस पे मोए मोए का म्यूजिक लगा दिया, वो भी सोशल कमेंट्री एक तरीके से, तो वो भी ब्रॉडकास्टिंग के इसमें परिभाषा में ये इंक्लूड हो सकती है। और इतना ब्रॉड रखा गया है इसको कि जनरल पब्लिक और सब्सक्राइबर्स अगर आपका कुछ भी कंज्यूम करेंगे तो आपको एक ब्रॉडकास्टर बोला जाएगा। और इसमें specifically internet broadcasting service include की गई है।
ओ।
तो यूट्यूबर और instagram और twitter तो एक बात है ही, लेकिन आप सोचिए कि अगर आप एक कोई व्हाट्सएप का ग्रुप चला रहे हैं और व्हाट्सएप के ग्रुप पे अगर आप कोई एक करंट अफेयर्स का वीडियो डाल दिया, उसमें है 200-300 लोग और वो अब फॉरवर्ड हो रहा है दूसरे ग्रुप्स में, तो क्या ये बिल के तहत वो भी ब्रॉडकास्टर हो जाएगा?
हम्म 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 हम्म
क्योंकि वो भी तो ऑडियो विजुअल मीडियम ही हो गया है वैसे ही।
हम्म।
तो
तो ये स्पष्ट है या इसमें स्पष्ट है कि व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर अपना वीडियो, कई बार हमें ऐसे वीडियो मिलते हैं जो किसी चैनल पर नहीं होते, ना news चैनल पे ना youtube चैनल पे, मगर कोई क्रिएटर बनाकर वो पॉलिटिकली भी होता है और इंडिपेंडेंट लोग भी करते हैं, तो वो भी इसके दायरे में है।
जी, तो इतना ब्रॉड रखा गया है इसको कि वो क्लैरिफिकेशन है ही नहीं इसमें।
हम्म
मतलब हो क्या रहा है, जैसे आपने जैसे बोला कि अपार ने बोला कि ये जो 3 बिल आपने बोले हैं, इसमें एक बड़ा प्रॉब्लम ये है कि कोई स्पेसिफिसिटी नहीं है इसमें।
हम्म हम्म
अगर मैं आपको दिखाऊं रूल्स के कितने पेज है, तो 5-6 पेजेस तो रूल्स से ही भरे हुए कि सरकार सोचेगी कि आपके कितने सब्सक्राइबर होंगे वो हम बताएंगे, आपको रजिस्ट्रेशन कैसा करना पड़ेगा वो भी हम बताएंगे, और वो प्रिस्क्राइब रूल्स से करेंगे।
हम्म हम्म
मतलब इसका मतलब है कानून पास होने के बाद वो एक रूल्स बनाएंगे इसके अंडर, और फिर वो चेंज करते रहेंगे, और उसमें आप इमर्जिंग टेक्नोलॉजी भी इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे जो अभी तक आया नहीं है।
हम्म हम्म। मतलब जो अभी आया नहीं है, अगर twitter के बाद एआई से कुछ और आ जाए, facebook जैसा, व्हाट्सएप जैसा, youtube जैसा, वो भी इसमें डाल दिया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल, वो भी इसमें डाल दिया। या फिर ऐसे भी हो सकता है कि वो कुछ डालना भूल गए <laughs> बीच में।
<laughs>
आप अगर कल लाउड स्पीकर लेके अगर बालकनी में खड़े होके चिल्ला रहे होंगे तो आप news पढ़ रहे हैं,
हाँ, अगर news पढ़ रहे हैं, जैसे मैं कहता हूं कि अगर आप चारों तरफ से बंद कर दें तो मैं मेले में जाकर सड़क पे खड़ा होकर news पढ़ सकता हूं, तो उस पर भी रोक लग सकती है,
हाँ जी, तो मतलब वो इमर्जिंग टेक्नोलॉजी हो जाएगा, किसी ने रिकॉर्ड करके डाल दिया तो <laughs> वो भी हो सकता है।
वो भी हो सकता है।
हाँ, तो इस तरीके से ये जो कुछ बिल्स लाए गए हैं अभी, मैं इनको command and control bills बोलता हूँ।
हम्म। कमांड एंड कंट्रोल बिल, अच्छा।
मतलब कम्युनिकेशंस को कैसे कंट्रोल किया जाए पूरी तरीके से, इसमें काफ़ी ऐसे प्रावधान हैं।
हम्म हम्म
ये तो एक ही मैं आज बात कर रहा हूँ, I think अपार आपके साथ टेलीकॉम बिल के भी बात करेगा।
हम्म हम्म। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि इसमें कौन सा ऐसा प्रावधान है जिसे एक कॉमन यूट्यूबर के लिए समझना बहुत ज़रूरी है कि वो इसमें आता है या नहीं आता है, या वो ये ना समझे कि ये कानून मेघनाथ के लिए है या रवीश के लिए है, हम तो कॉमेडी करते हैं, हम नहीं हैं और हम कुछ और करते हैं, या फिर अगर हम ये काम छोड़कर कॉमेडी या कुकरी पर शो बनाने लगे तो तब भी क्या हम पाबंदी के दायरे में ही रहेंगे या हमें मुक्ति मिल जाएगी?
इसमें एक स्पेसिफिक news और करंट अफेयर्स करके एक सेक्शन डाला गया है।
अच्छा।
इसमें उन्होंने बोला है कि
कि यहीं, बाकी कहीं स्पेसिफिक नहीं है, यहीं पर है।
यहाँ पे news और करंट अफेयर्स पर इसको डिफाइन करने का भी एक बहुत मजेदार तरीका है।
<laughs> हम्म
news और करंट अफेयर्स, आप बताइए मुझे आपके हिसाब से फैक्चुअल news इंफॉर्मेशन स्प्रेड करना सरकार के बारे में बट ऑल्सो इवेंट्स के बारे में बात करना, मेरे हिसाब से ये news और करंट अफेयर्स होता है।
हम्म हम्म हम्म
उन्होंने क्या किया है, इसमें दिया है कि recent events primarily of socio political, economic and cultural nature. तो अब इसमें economic and cultural nature, socio political में क्या क्या आता है, ये मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है, क्योंकि कल्चरल नेचर अगर आप बोल दोगे तो फिर अगर आप जैसे कोई वो एक नया शो आया है उसमें कोई पॉलिटिकल इसके बारे में बात हो रही है या फिर कोई लैंड ग्रैब के बारे में बात हो रही है, वो भी एक तरीके से सोशियो पॉलिटिकल और कल्चरल इशू ही हो गया।
हम्म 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 हम्म।
तो क्या आप वो भी ब्रॉडकास्ट है, वो भी है ना, मतलब news एंड करंट अफेयर्स तो एक है ही।
जैसे उनके जो धार्मिक प्रोपेगेंडा फैलाए जा रहे हैं,
हम्म
एंटी मुस्लिम प्रोपेगेंडा फैलाए जा रहे हैं, अगर कोई उसके काउंटर में प्रोग्राम बनाता है रिलीजन पे, जो बताता है कि कैसे सभी धर्मों का आपस में सम्मान रहा भारत में, सब मिलजुल के रहे, तो वो कल्चरल इवेंट में आ जाएगा।
हम्म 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 हम्म
और उस तरह के बहुत सारे मेले हैं भारत में, उस तरह के बहुत सारे धार्मिक आयोजन हैं, तो वो दिखाना भी आ जाएगा इसमें करंट अफेयर्स में, तो वो स्कोप भी गया।
जी, वो वही ना, अगर आप तो अब वो लेयर्स हो जाते हैं फिर, राइट?
हाँ हाँ।
आप वो एक प्रोग्राम कर रहे हो वो कल्चरल हो गया, अगर किसी ने वीडियो ला के डाल दिया तो वो ब्रॉडकास्ट हो गया क्योंकि वो अब ट्रांसमिट कर रहा है ऑडियो विजुअल मींस में।
हम्म हम्म हम्म
तो एक तरीके से ये लेयर्ड वे से सबको इंक्लूड किया जाएगा उसमें।
हम्म। और क्या लिखा हुआ है उसमें? तो ये लिखने से चिंता की बात क्या है जो वहां उन्होंने news एंड करंट अफेयर्स में लिखा है, उसके बारे में बताइए।
तो हाँ, हम्म हम्म तो मेरा एक ही है, एक तो आप सोचिए अभी हम कैसे एनवायरनमेंट में ये लॉज आ रहे हैं, इस पे थोड़ा सा बात कर सकते हैं।
हम्म कीजिए। हम्म
पॉलिटिकल, एक तो पॉलिटिकल हमारा एक एनवायरनमेंट बन चुका है जहाँ पर आपने जैसे कहा गोदी मीडिया जो है वो सरकार की साइड से बात कर रही है।
हम्म
कुछ रेजिस्टेंस हो रहा है जो कि यूट्यूबर्स, twitter, instagram और छोटे छोटे लोग जो टेक्स्ट में कुछ लिख के डाल रहे हैं instagram पे, थोड़ा सा रेजिस्ट कर रहे हैं, वो हो रहा है।
हम्म
हुआ क्या कि ये जो बिल है, ये जो ब्रॉडकास्टिंग बिल है, ये केबल टेलीविजन एक्ट को रिप्लेस करने के लिए लाया, ऐसे बोला गया।
हम्म
अब गवर्नमेंट एक जैसे बोलते हैं डीकोलोनाइज करने के चक्कर में पड़ी है कि ब्रिटिशर्स ने जो लॉज लाए हम वो डीकोलोनाइज करेंगे।
हम्म हम्म
टेलीकम्युनिकेशन बिल जो लाया था वो टेलीग्राफ एक्ट रिप्लेस करने के लिए आया, ये केबल टेलीविजन। हुआ क्या कि पहले आपको बस टीवी को कंट्रोल करना था, अब इंटरनेट आ गया है और इंटरनेट से सोशल मीडिया आ गया है, काफी और इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज आ रही है, उस पर रेगुलेशन करने के लिए ये सब प्रयास किया जा रहा है।
हम्म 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 हम्म
एक तरीके से टेलीग्राफ एक्ट के अंडर आप इंटरनेट तो बंद कर दोगे, लेकिन टेलीकम्युनिकेशन एक्ट के तहत आप पूरे कम्युनिकेशन नेटवर्क को कंट्रोल कर सकते हो।
हम्म। अच्छा।
तो ब्रॉडकास्टिंग बिल में थोड़ा सा अलग है, आपको देखना होगा तो यहाँ से नेटवर्क कंट्रोल होगा और यहाँ से आपके यूजर्स को कंट्रोल किया जाएगा, यहाँ से ब्रॉडकास्टर्स पे एक प्रोग्राम कोड लगाया जाएगा। अब हाँ,
ये क्या है? इसके बारे में आपने प्रोग्राम कोड की बात की।
तो प्रोग्राम कोड जो है वो बहुत बहुत ही मज़ेदार है।
हाँ।
केबल टेलीविजन एक्ट के अंडर एक प्रोग्राम कोड हुआ करता था, अब तो मतलब ये अभी आया नहीं है, रिपील करने की बात हो रही है।
हम्म हम्म
अब वो एक नया प्रोग्राम कोड लाएंगे, उसके अंडर अगर आप पब्लिक डिसेंसी, मोरालिटी या फिर स्नॉबिश एटीट्यूड जैसी कुछ प्रोग्राम करेंगे तो सरकार उसको बंद करवा सकती है और आपके चैनल पे बैन लगा सकती है।
हम्म
तो इसमें बोला गया है कि अभी इन्होंने, हाँ <laughs> सर वही है ना कि वो इंटरप्रेट करेंगे <laughs> कि क्या डिसेंट है।
पर अभी जो गोदी मीडिया चल रहा है उसमें तो कहीं भी डिसेंसी नहीं है। वो कहेंगे कि आपका कहना डिसेंट नहीं, आप स्नॉबिश हैं।
हाँ,
हाँ?
स्नॉबिश एटीट्यूड।
हम्म
आपने जो अभी मोनोलॉग पढ़ा, मैं देख रहा था, मैं बोलूंगा कि वो बहुत स्नॉबिश था सर।
हम्म
<laughs> वो भी बोल सकते हैं, स्नॉबिश हो सकता है।
<laughs> तो वो स्नॉबिश हो सकता है, तो फिर बंद कीजिए आपका अपना चैनल।
तो <laughs> बंद कीजिए।
हाँ।
एक यहाँ पे भी आप अगर लैंग्वेज देखेंगे, यहाँ पे भी दिया गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इंटरेस्ट ऑफ, एक तो वो sovereignty, integrity, security of India, वो तो शब्द आ ही जाता है।
हम्म हम्म हम्म
Friendly relations of foreign state, मतलब देश को बचाने के लिए ओवरऑल, राइट।
हम्म
बट यहाँ पे इन्होंने पब्लिक ऑर्डर, डिसेंसी, मोरालिटी यहाँ पे भी डाल के रखा है।
हमें बेरोजगार कर दीजिए, है ना, मेन स्ट्रीम मीडिया से, और हम पे देश को बचाने का भी जिम्मा लाद दीजिए इस कानून से, और उसके नाम पे हम जहां बचे हुए हैं वहां भी खत्म कर दीजिए, है ना।
वहां भी और मजे की बात ये तो तीन शब्द इन्होंने डाल दिए, बट उसके बाद उन्होंने ये भी डाला है कि हम रूल्स बना के और भी डाल सकते हैं।
हम्म
तो मतलब प्रोग्राम कोड जो आएगा, एडवर्टाइजिंग कोड जो आएगा, जो ब्रॉडकास्टर्स पर जो आया नहीं है, जो पता नहीं क्या होगा, पर अगर आप पिछले एग्जाम्पल से देख लोगे केबल टेलीविजन का, या फिर यही बिल का अगर देख लोगे, तो वो इसी तरीके से बनाया जाएगा जिससे कि आप पर एक तरह के तरीके का अंकुश लगाया जाए।
हम्म हम्म जो अभी आया नहीं है। हम्म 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 हम्म
तो एक छोटी सी बात यहाँ पर ऐड करना चाहूंगा, सिलेक्टिव यूजेज की।
हम्म
जैसे अभी हम देख रहे हैं कि जैसे पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर में, जैसे आपने बोला कि कोई अपने हिंदुत्व के लिए कोई ऐसे आयोजित किया प्रोग्राम एक्सेट्रा, या फिर वो धर्म संसद हुई थी उस पर किया, तो अगर आप इक्वल एप्लीकेशन ऑफ लॉ देखेंगे, अभी लॉ बना है तो सब पे इक्वली एप्लीकेशन होना चाहिए, तो उन पे भी होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
वो डिसेंट है, मॉरल है, वो है, वो कौन डिसाइड करेगा? सरकार।
हम्म
अब आप क्या कर रहे हो या मैं क्या कर रहा हूं मेरे YouTube channel पे, वो भी कौन डिसाइड करेगा? सरकार। तो इसकी मज़े की बात यह है कि इंटरनेट को कंट्रोल करना बहुत डिफिकल्ट है। अब कौन कहाँ वीडियो कहाँ बना रहा है, कहाँ जा रहा है, वो कैसे पता चलेगा?
हम्म। एक तो हम वैसे ही एल्गोरिदम से परेशान हैं, उसके अपने नियंत्रण से।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल
YouTube का भी अपना एक कोड है, एक गाइडलाइंस है, वही काफ़ी है एक तरह से उससे जूझने के लिए, झुंझलाने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अब ये प्रोग्राम कोड के नाम पर एक और दो लेयर की गाइडलाइन हो जाएगी।
गाइडलाइन हो जाएगी और वो फिर सिलेक्टिवली अप्लाई करेंगे।
हम्म
तो ऐसे नहीं कि अभी आप 3 वीडियो कर दोगे उससे मे बी शायद वो viral नहीं होंगे, एल्गोरिदम ने नहीं उठाया, कुछ नहीं हुआ।
हम्म हम्म
एक आध वीडियो जो आपने किया जो एकदम viral हो गया और सरकार को अनकंफर्टेबल कर रहा है, उसके हिसाब से वो आके आप पर ये प्रोग्राम कोड लागू कर सकते हैं फिर, क्योंकि उनको हर क्रिएटर पे लागू करने की जरूरत नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
बट आपने कुछ ऐसे किया जो सरकार को चैलेंज कर रहा हो या फिर क्वेश्चन कर रहा हो या फिर viral गया, स्पेशली viral जा रहा है और जो पावर्स है उनको अनकंफर्टेबल कर रहा है, तो उन पे ये सब एक के बाद एक आप कानून लागू कर देंगे।
हम्म हम्म हम्म। तो अब आप ये बताइए कि ये सारा सिस्टम कर दिया, तो क्या ये हमारा समझना सही है कि जिस तरह से news चैनल खोलने के लिए पहले लाइसेंस लिया जाता था, एक तरह से हमने जब youtube पे अपना चैनल शुरू किया या किसी ने तो प्रॉपर चैनल शुरू कर दिया है, बहुत सारे चैनल उसमें एग्जिस्ट करते हैं जिसमें कई रिपोर्टर काम करते हैं, बहुत सारे लोग रिपोर्टिंग करते हैं।
हम्म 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 हम्म
उदाहरण के तौर पे news लॉन्ड्री है या फिर news क्लिक है या फिर news मिनट है।
जी जी।
तो क्या अब उनको भी एक तरह से लाइसेंस राज के दायरे में लाया जाएगा कि उनके लिए भी इस तरह का चैनल सेटअप करना पहले से, या अगर सेटअप हो गया है वैसा चैनल चल पड़ा है तो उसके लिए भी चलना मुश्किल हो जाएगा?
तो हम्म जी, तो ये बिल के अंडर बेसिकली सीधी बात यही है कि अगर आप एक ब्रॉडकास्टर हो तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, मतलब आपको गवर्नमेंट की परमिशन लगेगी कि आप एक ब्रॉडकास्टर हो और आप news या करंट अफेयर्स तो एक है ही, लेकिन आप ये ऑडियो विजुअल प्रोग्राम्स आप लोगों तक पहुंचा रहे हो।
हम्म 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 हम्म
अब ये कितने लोगों तक पहुंच रहे हैं, कौन से सब्सक्राइबर है आपके, वो सरकार डिफाइन करेगी कि जैसे आपके अभी जितने भी सब्सक्राइबर है, तो शायद मेरे जो 20,000 सब्सक्राइबर है वो बोलेंगे कि नहीं ठीक है ये छोटा सा है, 20,000 है, इसको नहीं अप्लाई करेगा।
हम्म
बट लेकिन मैंने कुछ अनकंफर्टेबल बोल दिया तो अब वो फिर वो रिड्यूस भी कर सकते हैं, बोलेंगे कि 10,000 सब्सक्राइबर्स होंगे तो आप ब्रॉडकास्ट बिल के अंडर रजिस्टर करना पड़ेगा, और अगर आप रजिस्टर नहीं करोगे तो फिर आपको पेनल्टी लगेगी, पेनल्टी लगेगी।
हम्म हम्म।
और एक और चीज,
इस पेनल्टी में क्या है, मतलब उस चैनल को हटा दिया जाएगा?
वो सब है, एक तो हटा दिया जाएगा, सस्पेंड किया जाएगा, आपको प्रोग्राम डिलीट करवा सकते हैं वो, आपको आप पर बैन लगा सकते हैं वो, और फाइन भी कर सकते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा, जेल तो नहीं है।
जेल भी है पर वो अलग ब्रॉडकास्टिंग, वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, वो मुझे थोड़ा सा क्लैरिटी नहीं है उसका।
हम्म। उसके लिए तो जेल में डालने के लिए किसी कानून की जरूरत नहीं है, वैसे ही कई लोग 3-3 साल 5-5 साल से जेल में हैं।
<laughs> उसके लिए तो यूएपीए भी है तो <laughs> हाँ।
हाँ हाँ, वो तो यूएपीए भी है, तो जेल की ज़्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए।
पर मेरा एक अब आपने जेल की बात करी दी है तो मैं ना मैं यही सोचता हूँ कि एज अ इंडिपेंडेंट यूट्यूबर अब मैं अकेला काम कर रहा हूँ, मेरा अकेला चैनल चला रहा हूँ, एडिट वगैरह सब कुछ कर रहा हूँ।
और आप ये सोचते हैं कि आप जेल में भी हैं, जेल में डाल दिए गए हैं।
हाँ, तो सुबह अगर कोई खटखटाहट आया तो मेरे दिमाग में पहले ये नहीं रहेगा कि मैं जेल में जाऊंगा, मेरा दिमाग में ये रहेगा कि मेरा वो इक्विपमेंट लेके जाएंगे, मेरी रोजी रोटी लेके जाएंगे वो।
अच्छा, <clears throat> आपने वीडियो बनाया है, वीडियो ख़राब हो सकता है, उस वीडियो से किसी को आपत्ति हो सकती है, लेकिन ये जो लाइट स्टैंड है इसका क्या रोल है?
हाँ हाँ। हम्म।
ये भी सीज कर सकता है वो।
तो वो इक्विपमेंट जो है वो जो लेके जाएंगे <laughs> तो वो ट्राइपॉड।
हाँ, वो लाइट और हमारा ट्राइपॉड, कैमरा सब ले जाएंगे।
अब अगर आप यहाँ पे फोन यूज कर रहे हो, उस पर रिकॉर्ड कर रहे हो, उस पर कोई इंफॉर्मेशन चाहिए होगी उनकी, एविडेंस चाहिए होगा, तो वो लेके जाएंगे। तो मतलब इक्विपमेंट लेके जाएंगे, ये दिया है इसमें।
तो ये अभी तक ये होता था कि एक YouTube channel अगर YouTube के कारण ही स्ट्राइक डाउन हो गया, हटा दिया गया, तो कोई लोग दूसरा चैनल खोल लेते थे।
हम्म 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 हम्म
लेकिन इसके बाद अगर आपको दूसरा चैनल खोलना होगा तो फिर से आपको लाखों रुपए के सामान खरीदने पड़ेंगे, है ना?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल
क्योंकि ये टेबल जिस पर हम बैठे हैं, कुर्सी जिस पर बैठे हैं, ये सब ले जा सकते हैं, ये सब तो उस इक्विपमेंट का पार्ट ही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमें अगर दोबारा से करना होगा तो दोबारा से खरीदना होगा, फिर वो आ जाएंगे, फिर ले जाएंगे।
दोबारा ऐसा करना पड़ेगा।
तो इसलिए वो लेते जाएंगे और हम खरीदते जाएंगे और हम करते करते कंगाल हो जाएंगे।
<laughs> बिल्कुल सर, तो आप जेल में जाओगे लेकिन आपके एडिटर को हार्ट अटैक क्यों आएगा?
<laughs> अच्छा।
क्योंकि वो एडिटिंग के लिए जो आप कंप्यूटर खरीदो वो बहुत महंगा है और वो सॉफ्टवेयर भी खरीदा है उसमें, वो लेके गए तो फिर से उतना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, फिर से वही सब सेटअप करना पड़ेगा। तो इंडिविजुअल।
तो ये इक्विपमेंट सीज करने वाली बात इसलिए डाली गई है कि ताकि हमेशा तलवार लटकती रहे कि ये उपकरण आपका नहीं है, हम किसी प्रोग्राम कोड के ज़रिए आपको ले चलेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
तो जो YouTube के ज़रिए कंटेंट क्रिएशन में एक लोकतांत्रिकरण हुआ था कि कोई भी बना रहा है, किसी भी मत का आदमी बना रहा है, अब एक ख़ास तरह के मत के लोग जो हैं, जो जिसको सरकार समझती है कि हमारे मत के नहीं, हालांकि वो किसी भी मत के नहीं हैं, उनके साजो सामान से लेकर चैनल सब उस पर सीज किया जा सकता है।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल। और
मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया पे journalist क्रिमिनल की तरह पत्रकारिता कर रहे हैं, क्रिमिनल की भाषा बोल रहे हैं, उन पे कोई लगाम नहीं है।
जी जी
और जो संयत भाषा में youtube पे पत्रकारिता कर रहे हैं उनको क्रिमिनल बनाने की तैयारी हो रही है।
जी। मतलब जो एक वो लाइन होती थी ना, इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी, अब वो उसको उल्टा कर दिया, गिल्टी अंटिल प्रूवन इनोसेंट।
यहाँ पहले ही है, हाँ। पहले ही आपके सामान सारे ले जाएंगे।
हाँ, मतलब एक डर बैठा रहेगा हमेशा मेरे जैसे लोगों में या फिर कोई क्रिएटर में कि अगर मैंने ऐसे कुछ बोल दिया जो ये वेग प्रोग्राम कोड के खिलाफ जा रहा है
क्यों आपको लगता है इसमें क्या लिखा है कि उन्हें बताने की ज़रूरत नहीं होगी कि क्यों आप आए हैं?
तो।
ये वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, आपको समझना है, क्योंकि अगर यहाँ से भी यूट्यूबर गायब कर दिए गए, पत्रकार गायब कर दिए गए तो क्या होगा।
जो इस कानून के प्रावधान हैं, सरकार अक्सर ये बात कहती है कि हमने अंग्रेज़ों की ग़ुलामी की मानसिकता मिटा दी। सरकार को ये पता नहीं है और आपको भी पता होना चाहिए कि जब हम 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुए थे, संविधान सभा ने जो कानून बनाया था वो भारतीय संदर्भों में विचार विमर्श करके दुनिया भर से उदाहरणों को लेते हुए, उनके अनुभवों से सीखते हुए एक बेहतरीन संविधान बनाया था। अब कल को कोई इसे बदल कर कहे कि हम गुलामी की मानसिकता दूर कर रहे हैं, इस संविधान को बदल रहे हैं, एक नया संविधान ला रहे हैं, तो इससे हास्यास्पद कुछ नहीं हो सकता है। ये तभी हो सकता है कि जब लोगों के समझने, सोचने और कहने की बुद्धि को हमेशा के लिए भ्रष्ट कर दिया गया है। और ये मुमकिन है अगर लगातार प्रोपेगेंडा से हम आदमी के दिमाग में भूसा भर सकते हैं और वो हर गलत को सही कह सकता है। आज की तारीख में ऐसे बहुत सारे लोग मिलते हैं जो कहते हैं कि पेट्रोल अगर 5000 रुपये लीटर होगा तो भी हम मोदी जी से सवाल नहीं करेंगे। इसका मतलब है कि वो आदमी नागरिक नहीं रहा। वो नागरिक की तरह, जैसे ही आप नागरिक बनते हैं केवल आप अपने बारे में नहीं सोचते बल्कि आप दूसरे के बारे में भी सोचते हैं, नहीं तो आप व्यक्ति हैं। तो अगर कोई व्यक्ति कहे कि हाँ 5000 रुपया लीटर तेल हो जाए हम देंगे और मोदी जी से सवाल नहीं करेंगे, महंगाई की बात नहीं करेंगे, इसका मतलब वो नागरिक नहीं रहा, वो एक तरह का गुलाम हो चुका है। तो अगर ये स्थिति अब मैं आपको पहुंचा दी गई है तो मुमकिन है कि ऐसे बहुत सारे दर्शक कहें कि हाँ हाँ हमें कोई नई आज़ादी मिल रही है। पर ये बात ध्यान में रखिएगा कि 1947 के बाद जितने क्रिमिनल हुए, लुटेरे हुए, जिन्होंने भ्रष्टाचार किया, वो सब भारतीय ही थे। तो भारतीय लोग भी मिलकर भारतीयों को लूट सकते हैं, गुलाम बना सकते हैं, उनका अपहरण कर सकते हैं, उनको अगवा कर सकते हैं। तो इस तरह के भावुक भाषणों के चक्कर में ना पड़ें, देखें कि क्या चुनौती है और क्या वाकई सरकार के सामने ऐसी कोई चुनौती है जिससे वो कानून लेकर आ रही है, या फिर जो लोग किसी तरह से अपना वजूद बना कर रख रहे हैं, किसी तरह से पत्रकारिता करना चाहते हैं, उन लोगों को बाहर किया जा रहा है। अगर ये बाहर करने के तरीके हैं और आप अब भी नहीं चेते तो ज़्यादा बड़ा नुकसान आपका होगा। 10-20 लोगों का नुकसान ये हमारी चिंता की बात हो सकती है, मगर कई करोड़ लोगों का जो नुकसान होगा उसकी भरपाई कभी नहीं होगी। तो ये आपको समझने की बात है। तो हमने आपसे सवाल किया कि आप वो हिस्सा दिखाइए कि जहां ये लगे कि कैसे वो हमारे घर में आ जाएगा, उसको कोई वारंट लेकर आने की जरूरत है या नहीं है, क्या करेगा, क्या लिखा है।
तो एक दो पॉइंट्स।
हम्म
एक तो आपने जो बोला कि ब्रिटिश के इसकी, तो टेलीकम्युनिकेशन बिल की एक पॉइंट रेज करना चाहूँगा।
हम्म
टेलीग्राफ एक्ट को रिप्लेस कर रहे हैं।
हम्म
1885 में ये एक्ट बना था और ब्रिटिशर्स ने बनाया था क्योंकि उनको टेलीग्राफ्स जो लोग भेज रहे हैं तब वही कम्युनिकेशन मीडियम था, उसको निगरानी और डिटेन करने के लिए उसको एक्सपेंड करके पूरे नेटवर्क पे वो डालने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म हम्म उसकी निगरानी रखनी होती थी। पूरा नेटवर्क मतलब YouTube, facebook, insta, सिग्नल, व्हाट्सएप, फोन है ना, फोन जो भी जिस तरह से, फेस टाइम, सब चीज।
सब टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क हर तरीके का, हर तरीके का, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो मानसिकता वही है। तो दूसरी बात जो इंस्पेक्शंस की की है, वो मुझे क्लॉज दिखाना था।
हाँ।
ये क्लॉज 30 में यही लिखा गया है कि एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट एक ऑफिसर को ऑथराइज करेगा, वो आपके लिए पहले इंस्पेक्शन करने आएगा, उसको आपसे कोई परमिशन नहीं लेनी पड़ेगी कि आप वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला है तो वो जस्ट आ जाएगा और इंस्पेक्शन करेंगे। उसके बाद वहां पे दिया गया है कि वो पावर है उनके पास सीज और कन्फिस्टिकेट करने की इक्विपमेंट को। तो वो अगर ऑथराइज्ड ऑफिसर को ऐसे लगता है, रीजन टू बिलीव कि provisions under this act have been violated और कॉन्ट्रवीन्ड, मगर अगर वो ऑफिसर आके इंस्पेक्ट करेगा और उसको ऐसे लगता है कि आपने ये एक्ट की जो रूल्स है, गाइडलाइंस है, प्रोग्राम कोड है, वो वायलेट किया, तो आपका वो इक्विपमेंट लेके चले जाएंगे।
अच्छा। इसे कब लगेगा कि हमने किसी प्रोग्राम में इनके हिसाब के कोड को वायलेट किया? कोई कमेटी तय करेगी तब लगेगा, या अपने शास्त्री भवन से वो कार उठाएगा, सीधा हमारे घर आएगा और कहेगा कि हमें लगा है तो हम आपका सारा सामान लेकर जा रहे हैं।
हाँ। तो वो भी एक थोड़ा सा स्ट्रेंज है क्योंकि इसमें यही दिया गया कि इंस्पेक्शन करेंगे, पर नो प्रायर परमिशन और information shall be required to exercise this right of the central government.
हम्म हम्म
मतलब एक तो ऐसे बोला है कि ऑफिसर को भी कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, वो आ जाएंगे और आपको प्रायर इंटीमेशन देना है नहीं देना है वो उन पे डिपेंडेंट है।
हम्म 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 इसमें तो साफ लिखा है, नो प्रायर परमिशन और intimation shall be required to exercise the right of the central government.
intimation या to exercise the right.
वाह, तो ऑफिसर साहब गाड़ी लेकर लंच के समय यहाँ आ जाएंगे, पहले कहेंगे लंच कराइए तो लंच भी कराएंगे, फिर हमारा कैमरा लेकर चले जाएंगे।
हाँ मतलब बिल्कुल बिल्कुल। और आपका लंच का पॉइंट भी सही है क्योंकि यहाँ पे दिया है कि broadcasting network shall provide necessary equipment, services and facilities at designated place for lawful interception or continuous at its own cost.
हाँ, क्या है मतलब, क्या हुआ?
<laughs> मतलब आपको समोसे खिलाने पड़ेंगे <laughs> एट इट्स ओन कॉस्ट।
ओ, तो इन्हें ले जाने का भाड़ा भी देना पड़ेगा, टेम्पो।
वो इतना बिजार, मुझे पता नहीं अलग कोई लॉ में भी है ये, पर ये मुझे थोड़ा सा बहुत कंफ्यूजिंग लग रहा है कि एट इट्स ओन कॉस्ट डालने की क्या जरूरत थी यहाँ पे एग्जैक्टली।
हम्म हम्म
दूसरी चीज वो कन्फिस्टिकेशन का, वो बोलते हैं कि एक तो आपको अगर उनको नोटिस देना पड़ेगा शायद, वो डिसाइड करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
अगर आपका इक्विपमेंट वो लेके चले गए और आपको रीजन नहीं दिया तो 10 दिन में वो वापस कर सकते हैं।
हम्म हम्म
लेकिन अगर उन्होंने उस टाइम तक नोटिस दे दिया तो फिर कोई डेट नहीं है कब तक वापस होगा।
अच्छा, सामान ले जाने के बाद अगर वो नोटिस नहीं देते हैं कि हम क्यों ले गए हैं, आपने वायलेट किया है, तो 10 दिन तक नोटिस नहीं देते हैं तो वो सामान वापस कर सकते हैं।
तो ऐसे मतलब एक हाँ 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 हाँ, वापस आ जाएगा।
लेकिन वहाँ पहुँच के एक नोटिस भेज देते हैं कि आपने वायलेट किया है, हम इस पर इंस्पेक्ट कर रहे हैं, इसकी जांच कर रहे हैं।
हाँ। हम्म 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 हम्म
कब जांच करेंगे? 3 महीना, 6 महीना, 8 महीना, तब तक इक्विपमेंट, हमारा कैमरा, लाइट, माइक सब उनके पास रहेगा।
जी, सब उनके पास रहेगा। तो एक तरीके से मतलब ब्लैंकेट पावर है गवर्नमेंट को आपके घर में आने की और आपका इक्विपमेंट लेके जाने की, और इंटीमेशन नहीं देंगे आपको। वो एक थोड़ा सा खतरनाक हो सकता है एक तरीके से, क्योंकि एक तो वायलेशन ऑफ प्राइवेसी तो डेफिनेटली है यहाँ पे। जैसे अगर आप, अब हम यहाँ पे बैठे और हम कर रहे हैं, और जैसे आपके पार्टनर है या फिर कोई और है ये घर में, जैसे या दिग्गज है जो कैमरा लेकर है, उनके लैपटॉप, वो पर्सनल लैपटॉप लेके आए, शायद वो भी उठा के लेके जाए। तो मतलब चिंता यही है ना कि अगर आप इक्विपमेंट लेके जा रहे हो तो क्या क्या लेके जाओगे, कौन सा लेके जाओगे, मुझे मतलब कोई क्लैरिटी तो है नहीं यहाँ पे।
तो इस तरह से कानून बन रहा है।
हम्म
लेकिन हमारा किसी यूट्यूबर ने सरकार के हिसाब से कोई प्रोग्राम गलत बनाया है, कंट्रोवर्शियल बनाया है, जो भी है, तो उसको उस पर तय करने के लिए क्या कोई कमेटी वगैरह बनाई गई है?
हम्म हम्म हम्म
वो कैसे तय होगा कि आपका जो प्रोग्राम है उसमें आपने प्रोग्राम कोड का वायलेट किया है?
हम्म। तो इन्होंने ये बिल के अंडर एक 3 लेयर सेल्फ रेगुलेशन सिस्टम बनाया है।
हम्म
इसका मतलब है कि अगर आप एक ब्रॉडकास्टर हो तो आपको आपके ऑफिस में एक इंसान रखना पड़ेगा जो आपको सरकार को बताना पड़ेगा कौन है, जो लोगों से कंप्लेंट्स ले।
हम्म हम्म हम्म।
जैसे किसी को आपका कुछ पसंद नहीं आया,
पर हम अगर अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो क्यों रखेंगे किसी आदमी?
वो अब है मैंडेटरी, आपको करना पड़ेगा, रखना पड़ेगा।
रखना पड़ेगा।
तो वो कंप्लेंट्स करेंगे, वो ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर को कंप्लेंट करेंगे।
हम्म हम्म।
उसके बाद अगर वहां से कोई आंसर नहीं आया तो एक और बॉडी है ऊपर,
मान लीजिए उन्होंने IT से लगा के 4000 मेल भेज दिया, तो हम अपना काम छोड़ के जवाब देते रहेंगे।
जवाब देते रहो। और आप सोचिए, आप तो ब्रॉडकास्टर हो, अकेले हो, twitter अगर ब्रॉडकास्टर बोल दिया तो twitter को कितने लोग भेजेंगे, वो भी एक है।
हम्म
तो इम्प्लीमेंटेशन बहुत अजीब है इसका कि आप कैसे रिजॉल्व करेंगे कंप्लेंट्स की एक्सेट्रा, वो थोड़ा सा मतलब अनक्लियर है।
हम्म हम्म
दूसरी चीज जो दूसरा लेयर है वो है जैसे डिजिपब जैसी ऑर्गेनाइजेशन है, कुछ ब्रॉडकास्टर्स मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे, वो सेल्फ रेगुलेट करेंगे, उनका भी एक ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर, तो वहां पे भी कंप्लेंट।
हम्म
बट फाइनल जो कमेटी होगी वो सरकार की होगी।
हम्म
वो एक ब्रॉडकास्ट एडवाइजरी कमेटी बिठाएंगे जहां पर 5 ब्यूरोक्रेट्स होंगे और एक एमिनेंट पर्सनैलिटी जो वो चूज करेंगे, और वो फाइनली डिसाइड करेगी कि वो कंप्लेंट्स का क्या करना है और आप पे क्या एक्शन लेना है।
हम्म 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 हम्म। हम देख रहे हैं ये एमिनेंट पर्सनालिटी वाले लोगों को।
Eminent personality.
<laughs> हाँ, तो इसका मतलब है, ये चीज़ मैं जानना चाहता हूँ कि ये जो 3 स्तर की कमेटियां हैं, ये डिसाइड करेंगी, उसके बाद ये ऑफिसर आपके घर में आएगा।
हम्म
हमारा तो वीडियो है, वीडियो को देखने के लिए आपको मेरे घर में आने की क्या ज़रूरत है, तो पब्लिक में है, तो या तो आप वहीं बैठकर आप कुछ कर सकते हैं, तो उसके पहले ही आकर सारे इक्विपमेंट ले जाएंगे।
हम्म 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 हाँ। तो यहाँ पे वही मजेदार चीज है ये इंस्पेक्शंस में, यहाँ पे ये नहीं बोला है कि ब्रॉडकास्ट एडवाइजरी कमेटी बोलेगी वो ऑफिसर को या ऑथराइज करेगी, यहाँ पर बोला है सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगी कौन ऑथराइज होगा।
हम्म हम्म
तो मतलब ब्रॉडकास्ट एडवाइजरी कमेटी तो कंप्लेंट्स रिड्रेसल और इसके लिए तो बैठी है वहां पे, वो तो अपना काम करती ही रहेगी, लेकिन यहाँ पे इंस्पेक्शन की पावर है, कन्फिस्टिकेशन की पावर है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी।
हम्म हम्म हम्म
तो उसमें इधर मेंशन ही नहीं है कुछ, मतलब ब्रॉडकास्टिंग एडवाइजरी कमेटी का।
हम्म। तो ये तो बहुत ही सुन के तो अच्छा नहीं लग रहा है।
<laughs>
<laughs> हाँ, कि अगर इस तरह से अगर अधिकार चला जाए तो ये तो, और ये बाकी सारी चीज़ें सब क्या हैं, ये हमारे उतने काम की नहीं है।
जी। तो एक और कुछ और चीजें हैं इसमें, जैसे कि एक तरीके से अब जब आप लॉज बना रहे हो तो लॉज स्पेसिफिक होने चाहिए।
हम्म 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 हम्म
जैसे अगर आपको एक क्राइम को पनिश करना होगा तो वो क्राइम को डिफाइन करना पड़ेगा, या फिर जैसे आप अगर ब्रॉडकास्टर्स को आप लॉ में ला रहे हो तो उसको आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि कौन से तरीके से ब्रॉडकास्टर है, कहाँ पर है।
हम्म हम्म हम्म
अब पार्लियामेंट ये लॉ पास करेगी तो ये फिर एक तरीके से क्लैरिटी आ जाएगी सबको कि कौन ब्रॉडकास्टर है और कौन नहीं है।
हम्म हम्म।
पर इसमें क्या किया गया है कि इतने सारे, हाँ ये ड्राफ्ट है, ये ड्राफ्ट है
ये तो अभी ड्राफ्ट है, हाँ, उसी पर हम बात कर रहे हैं। इस पे सरकार ने जनता से सुझाव मांगे, तो सुझाव देने की तारीख खत्म हो गई है अभी भी है?
जी। सुझाव देने की तारीख 15 जनवरी तक एक्सटेंड कर दी है
15 जनवरी तक है। तो आप भी इसे समझें और सरकार को अपनी तरफ से सुझाव भेजें। ये तो सरकार पर निर्भर करता है कि उन सुझावों पर वो कितना ध्यान देती है।
जी। अब ये देखिए, ये इतना जो है ये सब रूल्स है, मतलब पावर टू मेक रूल्स।
हम्म हम्म
अब सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन करके ये लॉ के अंडर काफी सारे रूल्स बना सकती है।
हम्म
अब मैं कुछ मजेदार रूल्स बताता हूं आपको।
हम्म।
Social objectives and terms and conditions applicable on certain broadcasters. अब आप वर्ड जब डालोगे सोशल ऑब्जेक्टिव्स यहां पर on certain broadcasters, तो मतलब
On certain broadcaster, तो मतलब चुनिंदा आपसे हमसे कह दिया जाएगा कि बेटी उनके किसी प्रोग्राम के बारे में, संकल्प यात्रा के बारे में आप जाकर संकल्प लीजिए भारत को विकसित बनाने का।
जी जी, अब ये वही ना, सोशल ऑब्जेक्टिव्स का मतलब क्या होता है ये पता नहीं मुझे एग्जैक्टली।
हम्म हम्म
Number of subscribers and viewers above which OTT broadcasting operator is required to intimate the central government. अब ये ब्रॉडकास्टर को ध्यान रखना पड़ेगा कि थ्रेशोल्ड कितना है। अगर मेरे सब्सक्राइबर इसके ऊपर चले गए तो मुझे सेंट्रल गवर्नमेंट को बताना पड़ेगा कि अब मुझे रजिस्टर कर दो।
तो अब कहना पड़ेगा कि आप मुझे सब्सक्राइब ना करें, हमें जिंदा रहने दें।
<laughs> आप अगर छोटे क्रिएटर हो और बढ़ नहीं रहे हो तो फिर
<laughs> हमें बड़ा नहीं होना, हम छोटा ही रहना, नहीं तो सरकार गायब कर देगी, हम छोटे भी नजर नहीं आएंगे।
<laughs> बिल्कुल, तो
तो ये बताना पड़ेगा कि आपके सब्सक्राइबर कितने हैं और नहीं हैं। ये तो पब्लिक का डेटा है, कोई भी देख सकता है youtube चैनल पे कि आपके सब्सक्राइबर कितने हैं, मेरे सब्सक्राइबर कितने हैं।
बिल्कुल राइट, बिल्कुल।
तो ये सरकार को अलग से क्यों बताना चाहिए?
तो वो बोल रहे हैं कि आपको बार बार इंटीमेट करना पड़ेगा सरकार को और बताना पड़ेगा कि आपका थ्रेशोल्ड के ऊपर है या नीचे है, क्योंकि वही डिसाइड करेंगे। तो फिर मतलब जितने वो चेंज करते जाएंगे उतना आपको <laughs> रेगुलेट करते जाएंगे और आपको भेजना पड़ेगा। यहाँ पे फिर से वही है, threshold of users in India above which government make provisions through notification for emerging and future technologies. जो हमने बात की थी वो लाउड स्पीकर की, वो यहाँ पे रूल्स के तहत हो जाएगा वो। तो मतलब आधे से ज्यादा जो है स्पेसिफिसिटी जो होनी चाहिए वो तो उन्होंने रूल्स में डाल दिया। अब आप इसका एक छोटा सा एग्जांपल दे सकता हूं मैं। अगर आप रूल्स बना रहे हो तो आपको वो पार्लियामेंट के सामने अप्रूवल के लिए नहीं रखना पड़ता है, वो बस आपको पार्लियामेंट को इंटीमेट करना पड़ता है कि हाँ ये हमने रूल्स पास कर दिए,
रूल्स आप दफ्तर में बैठ के बना सकते हैं। एक बार ये, हाँ, छूट नौकरशाह अपने लिए छूट ले रहा है, उसको दी जा रही है कि आप बैठकर अगर कोई ख़ास तरह का के content creator बहुत लोकप्रिय हो गया है और वो इस तरह से बातें कर रहा है, बहुत खुलकर भी नहीं कर रहा है, लेकिन उसकी प्रस्तुतियाँ इस तरह से हैं कि जिससे सरकार को लगे कि इससे हमारी राजनीति का पोल खुल रहा है, तो वो फिर उसके लिए रूल बनाए जा सकते हैं कि आप ये नहीं कर सकते हैं, आप दाल चावल पे बात कीजिए।
ब्यूरोक्रेट्स बनाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बिल्कुल बिल्कुल
दाल चावल पर बात की करते समय आप दाल का रेट नहीं बात करेंगे कि अगर उस समय दाल महंगी है और आप दाल पे कुकरी शो कर रहे हैं और आप बार बार यही कह रहे हैं कि नहीं 250 रुपये किलो की दाल है, इसको बहुत संभाल के बनाना है, इसको बर्बाद नहीं करना है, थोड़े थोड़े दाल को लेकर आप छौंक लगाइए, पहले ट्राई कीजिए, बन जाए तो सबके लिए बनाइए, क्योंकि 250 रुपये किलो की दाल है।
जी,
तो ये एक राजनीतिक स्टेटमेंट हो सकता है। तो ऑफिसर लगेगा कि ये 4 बार इसने दाल के रेट का अभी अपने दाल वाले कार्यक्रम में बोला है, तो इसका मतलब है कि ये पॉलिटिकल है, फिर वो हमारे ऊपर वो घेरा बढ़ा सकता है।
बिल्कुल जी। वो आप इकोनॉमिक कमेंट्री कर रहे हो <laughs> तो इकोनॉमिक कमेंट्री वो भी आएगा इसके अंडर। तो इस तरीके से मैं वही फिर से रीइटरेट करना चाहूँगा कि बहुत वेग है लॉ अभी तक पब्लिक कंसल्टेशन में, थैंकफुली। टेलीकम्युनिकेशन बिल तो है ही, पास ही हो गया, उसमें भी काफ़ी प्रोविजंस है जो control and command and control laws जो मैं बोल रहा हूँ उसके हैं। पर एक मैं दर्शकों से बोलना चाहूँगा कि एक बार सरकार कोई भी लॉ पास करती है तो बस यही सरकार का लॉ नहीं होता है।
यूएपीए जो पास किया था वो यूपीए गवर्नमेंट ने किया था, वो अभी भी इस्तेमाल हो रहा है और बदतर हो गया है। 66A जो 2008 में चिदम्बरम जी ने पास किया था, 8 मिनट डिबेट के बाद पास हुआ था। सुप्रीम कोर्ट ने 2016 में उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया, लेकिन कल मतलब लिटरली मणिपुर में यूज हुआ है वो फिर से स्ट्राइक डाउन करने के बाद भी। तो एक बार आपने लॉ अगर लॉ बुक्स में डाल दिया तो उसका खत्म नहीं होता।
तो कभी खत्म नहीं होता।
कब इस्तेमाल होगा, कौन सा ब्यूरोक्रेट यूज करेगा, कहाँ यूज करेगा, वो कुछ बता नहीं सकते।
और एक बार आपने यूट्यूबर को जो सरकार से अलग सोचते हैं, बनाते हैं, उन पे उनकी गर्दन दबा दी, उनको ख़त्म कर दिया, उनका अस्तित्व मिटा दिया, तो ये तो और ज़्यादा बड़ा अंधेरा है कि कहीं कुछ सुनने के लिए, अलग सुनने के लिए, अलग से समझने के लिए नहीं मिलेगा।
बिल्कुल।
तब फिर आप एक काम कर सकते हैं कि अखबार, चैनल सब बंद कीजिए, आपका बहुत समय बचेगा।
<laughs>
आप कुछ जानिए ही मत, कुछ जानना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ गूगल मैप में अपना जाने का पता कि ट्रैफिक जाम है या नहीं है और आने का पता डालिए, घर आ जाइए।
हम्म
इन सब में आप समय मत बर्बाद कीजिए, क्योंकि आपकी जो कहानियाँ सुनाई दी गई हैं कि हम विकसित हो गए हैं, अंग्रेज़ों से मुक्ति मिल गई है वगैरह वगैरह।
हम्म। एक आप अभी तक तो हम news और करंट अफेयर्स की बात कर रहे थे, लेकिन जिस तरीके से ये किया गया ऑडियो विजुअल मीडियम, ये तो किसी पे भी लागू, मूवीज पे तारक मेहता का उल्टा चश्मा ने कुछ बोल दिया उस पे लागू होगा, व्हाट्सएप पे अगर कुछ वीडियो जा रहा है वो भी हो जाएगा।
किसी पे भी लागू हो सकता है। हम्म हम्म हम्म
तो प्रॉब्लम यही है ना कि हमने शुरुआत में जो बोला कि journalist और content creator के बीच में जो लाइन है वो ब्लर हो गई है, कि सभी content creator है।
हम्म
अभी आप टीवी पे कुछ भी कर रहे हो, वो आप अगर इंटरनेट पे डाल रहे हो तो कंटेंट है, तो वो मतलब कंटेंट क्रिएटर्स ही है हम सब।
हम्म
लाइक आप <laughs> मतलब तारक मेहता के सब एक्टर्स content creator है, मैं भी content creator, आप भी हो, वो जो पॉडकास्टिंग करते हैं वो भी content creator है, और मतलब सबके लिए ये <laughs> हमारे लिए नहीं है बस।
हम्म। तो इस कानून के पास हो जाने के बाद सबसे पहले हमें अपने इक्विपमेंट को बचाने की चिंता करनी चाहिए, है ना?
<laughs> सही है, सही है।
कि वो फ़ोन से लेकर हर चीज़ ले जाएंगे तो हम दूसरा वीडियो भी नहीं बना पाएंगे और इतना डर फैल जाएगा कि हम दूसरे के चैनल पर जाकर भी अपनी बात नहीं कह पाएंगे।
<laughs> क्या करेंगे? जी, एक उन्होंने ऑलरेडी करके रखा है।
हम्म
आपको याद होगा तांडव के टाइम पे एक अमेज़न के एग्जीक्यूटिव के अगेंस्ट एक एफआईआर की गई थी, उनको अरेस्ट करने की बात हुई थी क्योंकि तांडव जो शो था उसमें कुछ ऑफेंसिव चीज़ें थी जो लोगों ने एफआईआर फाइल की।
हम्म हम्म हम्म
कोई uttar pradesh का एक आदमी था, उसने एफआईआर फाइल की और वो इसका इतना बतंगड़ बना दिया और एफआईआर उसको अरेस्ट करने के लिए निकल पड़े थे। तो एक तरीके से मुझे लगता है ये ऐसे लॉज पास होने के बाद कुछ कुछ लोगों के एग्जाम्पल्स बनाए जाएंगे।
उन पे इम्प्लीमेंट किए जाएंगे।
हम्म
बताया जाएगा कि ये नया लॉ आया है, इससे आपका क्या हो सकता है। और वो देख के छोटे जो कंटेंट क्रिएटर्स है, जो जैसे इंस्पायर हो चुके हैं कि नहीं, अगर जैसे रवीश कुमार जी जर्नलिज्म कर रहे हैं तो मैं भी एक छोटा सा youtube चैनल खोल दूं, मैं भी कुछ मदद करूं, मैं भी कुछ सरकार के खिलाफ आवाज उठाऊं।
हम्म
अगर आप चले गए तो फिर वो सब बंद हो जाए, डर लग जाएगा सबको कि अगर आपके साथ हो सकता है तो किसी के भी साथ हो सकता है।
तो वो सब बंद हो जाएगा। हम्म हम्म और ये कानून बनाने के बाद सरकार जनता से कहेगी कि उन्होंने कानून तोड़ा है, हाँ, इसलिए वो न्यायालय में अपनी लड़ाई लड़ते रहे अपने न्यायालय में।
और कानून तोड़ा है। जी जी।
हम्म
तो एक चिलिंग इफेक्ट आ जाएगा इसकी वजह से। और दूसरा ड्यूअल इफेक्ट जो आएगा, अगर आप सिलेक्टिव इंप्लीमेंटेशन कर रहे हो, इनके खिलाफ जो सवाल उठा रहे हैं और आप उनको छूट दे रहे हो जो सवाल नहीं उठा रहे हैं, तो और एनकरेज हो जाएंगे वो कि ये लॉ हम पे तो अप्लाई कभी होता ही नहीं है <laughs> तो उनको तो पूरा बूस्ट मिल जाएगा।
हम्म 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 और अभी भी एक तरह का देखिए कि हाउसिंग सोसाइटी के जो व्हाट्सएप ग्रुप हैं उसमें ज़्यादातर एक धर्म के खिलाफ और एक धर्म के पक्ष की सामग्री डाली जाती है।
हम्म
जैसे ही कोई दूसरी बात डालता है उससे व्हाट्सएप ग्रुप से बाहर कर दिया जाता है या उस पर हमला शुरू हो जाता है, वो तनाव में डालना छोड़ देता है।
हम्म हम्म हम्म
इसी प्रक्रिया को अब वो कानूनी रूप बनाकर वो हथियार अपने पास रखना चाहते हैं कि आप अगर व्हाट्सएप से मीम भेज रहे हैं, वीडियो भेज रहे हैं, इस तरह के कार्यक्रम बना रहे हैं जिसमें किसी बिल की इतनी खुलकर समीक्षा कर रहे हैं, ब्रॉडकास्ट बिल की समीक्षा देखिए news चैनलों पर कितनी कम है, क्योंकि प्रभावित वो भी हो सकते हैं आज के दौर में, भले ना हो, लेकिन ये उनकी ये सारे जो प्रावधान मेघनाथ ने बताए गिनाए आपके सामने, ये उनकी चिंता के भी विषय होने चाहिए।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
पर उन्हें ये मालूम है कि चूंकि वो इस खास तरह के राजनीतिक पाले में चले गए हैं, उनका इस तरह से कुछ भी बिगाड़ नहीं होगा और उन्होंने इतना ज़्यादा समर्पण कर दिया है कि अब इससे उनका क्या ही नुकसान होगा। वो चल रहा है, उनका कारोबार भी चल रहा है, क्योंकि सरकार उन्हें विज्ञापन देती है।
हम्म
आप जो सरकार को टैक्स देते हैं उससे पत्रकारिता <laughs> नहीं करने के लिए पत्रकारिता के नाम पे करोड़ों रुपए का विज्ञापन उनको दिया जाता है।
बिल्कुल।
हमें तो सरकार से विज्ञापन नहीं मिलता है, लेकिन हम पर वो सारी जवाबदेहियां लाद दी जाएंगी जो एक ब्रॉडकास्टर जो विज्ञापन से चलता है, जो फीस लेता है, जो पब्लिक से उस पर होती हैं, उस तरह के नियम हम पर भी लागू कर दिए जाएंगे।
नहीं मिलता है। हम्म बिल्कुल।
तो अगर ये तय कर दिया जाए कि आप किसी news रूम में नहीं रहेंगे, किसी चैनल में आपको नौकरी नहीं मिलेगी, तो आपको उसी दिन पत्रकारिता को राम राम कह देना पड़ेगा कि भाई अब हम कहीं नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
शुक्र की बात है कि आज की तारीख में youtube है, इसकी अपनी कमियां हो सकती हैं, बहुत सारी कमियां हैं, हम सब समझते हैं, मगर इसी की ये संभावना थी youtube की वजह से ही कि कुछ पत्रकार आकर अपना घर भी चला सके, पत्रकारिता भी कर सके और इसकी संभावना को बचाकर रख पाए कि पत्रकारिता होती कैसे है, की कैसे जाती है, इसका मकसद क्या है।
हम्म
अब अगर ये भी खत्म हो जाएगा तो फिर बचेगा क्या? तो फिर हम तो जाते अपने गांव, सबको राम राम राम।
बचेगा क्या? हाँ।
जैसे एक लाइन किसी ने बोली मुझे कि मैं तो अपनी सेल्फी स्टिक उठा के चल दूंगा, मैं तो फकीर आदमी हूँ। <laughs> तो चलिए, फकीर आदमी।
तो वो सेल्फी पे भी पता चला कि पाबंदी हो गई, क्योंकि आपके चेहरे का एक्सप्रेशन हो सकता है राजनीतिक हो।
जी।
कोई भी मीडियम से ऑडियो वीडियो content creator, बहुत मुश्किल है आगे का रास्ता। तो इस बिल को आप खुद भी पढ़िए, खुद भी अपने तरीके से समझिए, और सरकार ने जो वेबसाइट पे इसे डाला है वहाँ पर जाकर अपनी राय दीजिए, उससे फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, लेकिन आपके जीवन में बहुत कुछ फ़र्क पड़ने लगा है। पत्रकारिता जब ख़त्म होती है तो बहुत सारे ऐसे मुद्दों के लिए जब आप पत्रकारों को ढूंढते हैं तो news चैनल वाले कवर नहीं करते, तब क्या करते हैं, तब आप हमारे पास आते हैं और कहते हैं कि हमसे ही उम्मीद है आपको करना पड़ेगा। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि हम सारे मुद्दों को वैसे ही कवर नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास रिसोर्स नहीं है, और उन मुद्दों को करने के लिए जो news रूम में एक टीम होती है उस तरह की टीम नहीं होती है। तो आप उनकी बजाय हमसे निराश हो जाते हैं कि हमने नहीं किया, लेकिन अब ये रास्ता फिर भी आपको एक उम्मीद तो है कि यहाँ क्या कवर हो सकता है। अगर मैं ना करूं तो हो सकता है कि आप अपना वीडियो बनाकर अपने चैनल पर डाल दें, उससे एक आंदोलन बन जाए, उससे लोगों का ध्यान जाए।
बिल्कुल।
तो वो भी रास्ता आपके पब्लिक होने, आपके नागरिक होने का रास्ता कितना चारों तरफ से घेरा जा रहा है, बंद किया जा रहा है, इस पर थोड़ा सोच लीजिए। भजन करने का समय तो जीवन भर का है, ये जरा सा सोच लीजिए, ये गया तो भजन में भी मजा नहीं आएगा। तो नमस्कार, मैं रवीश कुमार।
एक लाइन बोल दूं आखिरी में, जस्ट एक बोलना चाहता था कि अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए ये बिल पे, तो मेरे चैनल पे मैं हर बुधवार को रात को 9 बजे बैठता हूँ 3 घंटों के लिए।
हम्म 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 हम्म
तो आप मेरे यहाँ पे आके बिल्कुल सवाल पूछिए, क्योंकि मेरा ये मानना है कि जर्नलिज्म भी थोड़ा इवॉल्व हो रहा है और हमारी लोगों की तरफ जवाबदेही और बढ़नी चाहिए।
हम्म हम्म
तो मैं एक प्रयास कर रहा हूँ इंडियन जर्नलिज्म में ही कि मैं लाइव रहूँगा 3 घंटे के लिए और आप मुझे सवाल पूछिए।
हम्म
अगर आपको लगा कि मैंने कुछ गलत बोला है यहाँ पे, कुछ चैलेंज करना होगा, तो मैं बिल्कुल आपका सवाल आंसर करूँगा।
और आप जवाब देंगे सारा। हम्म हम्म तो मेघनाथ का चैनल है मेघ नर्ड, MEGHNERD।
तो यही बताना था। मेघ जी बिल्कुल
आप टाइप करेंगे youtube पर मेघ नर्ड आ जाएगा, फिर आप मेघनाथ से सवाल कर सकते हैं।
जी, thank you.
Thank you.